Hello everyone, Padhre Online Classes पे एक बार फिर से आपका स्वागत किया जाता है और आज हम डिस्कस करेंगे PAU एग्रीकल्चर जो यूनिवर्सिटी है, पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है, उसके बारे में, क्योंकि जो उसकी लास्ट डेट थी फॉर्म फिल करने की वो थी आपकी 17 जून और उसको एक्सटेंड कर दिया गया है। देखिए मैं आपको वीडियो में बताता हूं कब तक आपके जो फॉर्म है वो अब आप अप्लाई कर सकते हो। और इसके साथ जो AAT का एग्जाम होना था वो आपका होना था 1 जुलाई को, वो भी पोस्टपोन्ड कर दिया गया है। तो नोटिस में हम देखते हैं कि क्या कुछ कब आपका एग्जाम होगा और क्या आपकी लास्ट डेट होगी और क्या आपकी लेट फीस के साथ आप कब तक अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए मैंने जो पंजाब एग्रीकल्चर की ऑफिशियल जो वेबसाइट है वो ओपन की हुई है और इसमें नोटिस के बोर्ड में मैंने नोटिस ओपन किया तो इसमें देखिए आप नोटिस में दिया गया है जो आपकी लास्ट डेट थी पहले 17 जून तक आप अप्लाई कर सकते थे फॉर्म, और अब यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे मेंशन किया गया है जो कि जो आपकी लास्ट डेट एक्सटेंड कर दी गई है अप टू 23 जून। आप 23 जून 2021 तक अप्लाई कर सकते हो। और इसके साथ जो आप आपकी जो लेट फीस लगेगी, अगर आप 23 से लेट हो चुके हो और अभी भी फॉर्म अप्लाई करना चाहते हो तो उसकी लास्ट डेट है फीस, लेट फीस के साथ आप ट्वेंटी, सॉरी, 30 जून तक अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, इसके साथ जो आपका AAT यानी कि 10th बेस पे जो आपका एंट्रेंस एग्जाम हो, होता था उसको भी पोस्टपोन्ड कर दिया गया है। वो पहले तो उसकी डेट थी 1 जुलाई को आपका एग्जाम होना चाहिए था, लेकिन उसको पोस्टपोन्ड करके आगे बढ़ा दिया गया। देखिए मैं बताता हूँ, आपका पहले जो एग्जाम होना था वो 1 जुलाई को होना चाहिए था और उसको एक्स, पोस्टपोन्ड करके 1 अगस्त को अब आपका जो AAT का एग्जाम है वो कंडक्ट करवाया जाएगा। ठीक है, यही आपके लिए एक बहुत अच्छी अपडेट आई है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे बोल रहे थे कि टाइम नहीं मिल पा रहा है प्रिपरेशन के लिए, क्योंकि बहुत कम टाइम दिया गया था आपको फॉर्म निकलने के बाद। जैसे ही फॉर्म रिलीज हुआ तो आपको कम से कम एक महीना मिला था प्रिपरेशन करने के लिए। तो अभी आपके पास बहुत सारा टाइम है प्रिपरेशन करने के लिए। और आपको एक और इन्फॉर्मेशन अगर मैं देता हूँ, क्या है कि अगर आप PAU, AAT और CET की तैयारी करना चाहते हैं और आप कोर्स परचेज करना चाहते हैं तो Padhre Online Classes पे AAT और CET दोनों के लिए कोर्स अवेलेबल है और आप कैसे परचेज कर सकते हो या किसी भी इंक्वायरी के लिए मैं आपको यहाँ पे नंबर देता हूँ, उससे आप उस नंबर पे कांटेक्ट करके बात कर सकते हो AAT और CET के रिगार्डिंग। ये नंबर आपको शो हो रहा है, इस नंबर पे कांटेक्ट करके आप AAT CET के जो कोर्स अवेलेबल है उनके बारे में इंक्वायरी कर सकते हैं और कोर्स परचेज भी कर सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन भी कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही। अगर अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you.